जय हिंद जय हिंद दोस्तों, आज हम आपको फ़्लाइट बुक करना, कैसे ऐप से फ़्लाइट बुक करते हैं। तो सबसे पहले हम जाएँगे प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में हम लिखेंगे फ़्लाइट बुकिंग ऐप। आपको काफ़ी ऐप दिखाई देंगी, मेक माई ट्रिप जैसे Yatra, clear trip, easy my trip, sky scanner, बहुत सारी ऐप दिखाई देंगी। अभी मैंने मेक माई ट्रिप को पहले से ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो ये डायरेक्ट ओपन दिखा रहा है। अभी आप ये अपडेट नहीं है तो अपडेट का ऑप्शन आ रहा है, तो हम इसको अपडेट पे लगा देते हैं। अभी हम आपको एक ऐप इंस्टॉल करके दिखाएंगे और हम विदाउट लॉगिन, वैसे मेरे लॉगिन आईडी बनी हुई है लेकिन हम without login login as a guest है। तो अभी हमने यात्रा को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया है। इंस्टॉल हो रही है, ये ऐप इंस्टॉल हो गई है, हम ओपन कर लेते हैं। अभी ये यात्रा ऐप ओपन हो रही है। अभी इसमें आपको नीचे दिखाई दे रहा है ऑफर वगैरह जो भी दिखा रही है, ये किस चीज़ पे हम क्या ऑफर दे रहे हैं। कोई भी यात्रा है, ये काफ़ी बड़ी ऐप है और कंपनी है, तो ये काफ़ी ऑफर भी देती है टूरिस्ट वगैरह को। अभी हम फ़्लाइट बुक करेंगे। फ़्लाइट पे क्लिक किया तो अभी आपको वन वे करना है। अगर आप आना जाना दोनों करना चाहते हो राउंड ट्रिप, अभी हम वन वे पे कर रहे हैं। हमें कहाँ से जाना है और किस जगह जाना है हम एंट्री करेंगे। अभी मैंने ले डाल दिया है, ले दिल्ली से ले, क्योंकि ऑलरेडी दिल्ली पहले डला हुआ था जहाँ से चलना था हमारे को, और जहाँ जाना है वो ले हमने डाल दिया है। अभी हम किस तारीख को जाना है वो देखते हैं, और यहाँ पे प्राइस भी दिखा रहे हैं आपको, कौन सी डेट को क्या प्राइस चल रहा है आपके सामने दिखाई दे रहा है। ग्रीन ग्रीन है वो है सबसे कम रेट चल रहा है, और जो रेड है वो ज़्यादा वाला है। तो अब अभी हम एक डेट 21 मार्च को कर लेते हैं। 21 मार्च को हमने एंटर कर दिया है, हम 21 मार्च को दिल्ली से ले जाना है। अब हम क्या करेंगे, सर्च सर्च फ्लाइट्स। आपको अभी फ़्लाइट आ जाएगी, कौन सी फ़्लाइट जा रही है। तो सबसे पहले हमने सेटिंग कर रखी है, भाई सस्ती है वो ऊपर वाली दिखाना है, सब सस्ते वाली जो भी है आपको सस्ते वाली ऊपर से स्टार्ट होगी, नीचे बढ़ोगे तो आप रेट बढ़ते हुए जाएंगे। अभी एयर इंडिया की देखो बयालीस सौ तेईस रुपये की चल रही है, तो रेट बढ़ते हुए जा रहे हैं। तो हम सस्ती वाली करते हैं सबसे पहले। ये गो फर्स्ट की है, गो एयर वालों की।
तो हमने गो एयर वाले पे क्लिक कर दिया। तो इसमें आपको दिखाया है कौन सी आपको लेनी है। तो हम गो स्मार्ट को चूज़ करेंगे।
अभी गो स्मार्ट खुल गया है, आपको दिखा रहा है कि छः बज के पाँच मिनट
पे ये फ्लाई करेगी और साढ़े सात बजे आपको लेह में छोड़ देगी। अभी एक और ऑप्शन है कैंसिलेशन प्रोटेक्शन। इसमें आपको एक ऑप्शन दे दिया जाएगा, अगर आप फ्लाइट बुक कर रहे हो, अगर ये पाँच सौ छः सौ रुपये एक्स्ट्रा लगा के अगर आपने फ़्लाइट बुक कर ली और एन वक्त पे आपने कैंसिल भी करनी कर ली चौबीस घंटे पहले आपका प्रोग्राम कैंसिल हो गया, तो आपको सिर्फ ये छः सौ पाँच सौ छः सौ रुपये लगेंगे, बाकी रिफंड हो जाएंगे। और ये ऑफर चल रहा है पाँच हज़ार रुपये तक की ticket पे। अगर आप ऐसे कर लेते हो तो आप देखो जो रेट दिखा रहा है उसमें छः सौ रुपये उन्होंने ऐड कर दिया अट्ठाईस सौ रुपये में, नीचे प्राइस आ रहा है चौंतीस सौ साठ रुपये। अब आपको सारी प्रोटेक्शन जो भी है ये आपको बताया जाएगा, हम कितना क्या करेंगे, जो भी इसकी डिटेलमेंट है। तो अगर आप ये लेना चाहो तो ले सकते हो, आपको फ्री पैसे रिफंड हो जाएगी, बस छः सौ सात सौ रुपये का जो नुकसान है वो ही होगा, लेकिन आपको एक्स्ट्रा भी पे करने पड़ेंगे अगर आप आ रहे हो फ्लाइट में। अभी हम ऑफ कर देते हैं कैंसलेशन वाला, अभी ऑफ कर दिया, देखो रेट अट्ठाईस जीरो वन आ गया। अभी नीचे देखो आपको काफ़ी ऑफर मिलेंगे, कोई कौन से क्रेडिट कार्ड पे, एच डी एफ सी पे, यू पी आई पे, आप जिस पे क्लिक करोगे आपको देखो जैसे ही क्लिक करूंगा आपको कंसेशन दिखाई देगा, भाई किस पे हम कितना कंसेशन दे रहे हैं, किस क्रेडिट कार्ड पे दे रहे हैं। देखो अभी उस पे करते ही आ, रेट डाउन आ गया तेईस जीरो छः, एकदम से पाँच सौ रुपये की छूट दे दी। अभी अगले पे क्लिक किया तो फिर अलग से छूट दे दी, उससे अगले पे किया, उससे ये सभी ऑप्शन आप है कि कौन सा क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हो, U P I, G S, G S free है, काफ़ी कंपनियां छूट दे रही है, फ्री फ्लाई है, तो आप इसमें चूज कर सकते हो। आपके पास जो भी अवेलेबल ऑप्शन है, क्रेडिट कार्ड वगैरह जो भी है, जिस भी कंपनी का है, कोई ऑफर है तो। अभी हमने फ्री फ्लाई पे क्लिक कर दिया है तो हमें इतनी छूट मिली है अट्ठाईस सौ रुपये की, अभी साढ़े पच्चीस सौ रुपये में होगी। अभी इंश्योरेंस ऐड करना चाहते हो तो आपका प्राइस बढ़ जाता है, और इंश्योरेंस हटाना चाहते हो, ये हमने इंश्योरेंस नहीं लिया, इसमें रिस्क पे ट्रैवल करेंगे हम, तो अपनी कितने की है पच्चीस सौ इक्यावन रुपये की। अभी आपकी अगर आईडी है पहले से यात्रा में तो आप उससे लॉगिन करके ticket कर सकते हो, अगर नहीं है तो आप कंटिन्यू एज ए गेस्ट कर सकते हो। आपने कंटिन्यू एज ए गेस्ट किया, आपकी ईमेल आईडी इसमें फिलअप करनी है और मोबाइल नंबर। हमने अभी हमारा मोबाइल नंबर और मेल आईडी एंटर कर दी है।
अभी हम आगे प्रोसीड कर दिया। अभी हम उस पर ट्रैवलर नेम, तो मैं ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैंने मिस्टर पे किया और मेरा नेम डाल दिया यस, और मिस्टर पे क्लिक कर दिया yash baloda। अभी आपको प्राइस भी नीचे शो हो रहा है। अभी आगे हमने प्रोसीड कर दिया। आपको ये कोई खाना लेना है या बाकी कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे तो हमने इसको स्किप कर दिया, नहीं करना। तो अभी पे नाउ पे चले गए। आपको कैसे पेमेंट करनी है, यूपीआई से, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, तो सभी ऑप्शन आ जाते हैं। आपके पास जो भी ऑप्शन अवेलेबल है उससे आप ticket कर सकते हो। सभी कंपनियों के हैं। अभी हमने यूपीआई पे खोल दिया। आपको सारे ऑप्शन आपके मोबाइल में जो भी है सारे ऑप्शन व्हाट्सएप से भी, एयरटेल से भी, पेटीएम से भी, फ़ोन पे पे किससे पेमेंट करना चाहते हो उससे आप पेमेंट कर सकते हो। अभी हम मेक माई ट्रिप पे करेंगे। पहले वही यात्रा बताया मेक माई ट्रिप पे क्या ऑप्शन चल रहा है और कितनी क्या छूट है उसके बारे में। अभी मेक माई ट्रिप में मेरी ऑलरेडी आईडी बनी हुई है, नहीं तो वो पहले वाला प्रोसेस आप अपना सकते हो गेस्ट के तौर पे। तो अभी मेक माई ट्रिप में क्या चल रहा है, मेक माई ट्रिप ओपन होते ऐसे आएगा, उसमें फ्लाइट्स लिखा हुआ है ऊपर, नीचे कुछ ऑफर भी दिखाएगा आपको क्या किसमें क्या ऑफर चल रहा है। हमने फ्लाइट्स पे किया क्लिक, तो वन वे यहाँ पे करेंगे हम। ये अभी मेरे को कहाँ से चलना है, नई दिल्ली इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। मैंने अभी की क्लिक किया और नीचे आ गया और मैं उस पर क्लिक कर दिया। उसके बाद मेरे को जाना कहाँ है, लेह। अभी लेह की एंट्री कर देंगे हम।
अभी जाना मेरे को किस डेट को है, नीचे ऑफर भी देखूंगा मैं, कोई ऑफर अलग से चल रहा है क्या। बाकी ऑफर वहाँ पे भी शो होगा जब जिस टाइम आप ticket का प्रोसेस करोगे आगे। ये ऑफर दिखा रहे हैं, कोई टूर का ऑफर है, कोई विदेश जाने का है, काफ़ी ऑफर चल रहे हैं नीचे। अभी हम डेट सेलेक्ट करेंगे किस डेट को हमें नई दिल्ली से ले जाना है। अभी मैंने खोल दिया तो इसमें आपको शो हो रहा है किस तारीख को कितना रेट चल रहा है फ़्लाइट का। तो हमने 20 तारीख को मार्च को ऐड कर लिया है। 20 मार्च की फ़्लाइट चल रही है इतने रुपए की। आपको ऊपर दिखा दिया है कौन सी फ़्लाइट प्रेफर करोगे आप, और ये भी आपको डाउन सबसे पहले ऊपर दिखाई जाए जिसकी कीमत सबसे कम हो, वो आपकी सेटिंग पर निर्भर करता है। ये विस्तारा की फ़्लाइट शो हो रही है छब्बीस सौ निन्यानवे रुपये की। अभी इसमें एक ऑप्शन और है now lock prices, इसमें आप लॉक कर सकते हो। मेरे को अभी ticket नहीं करनी बुक, लेकिन मैं लॉक कर दूंगा। इसमें आपको ऑप्शन दिया जाएगा कितने रुपए में ये लॉक होगा। अगर रेट बढ़ता है तो आपको अलग से पे नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ जितने अभी लॉक किया है छब्बीस सौ कुछ रुपए पे तो वही पे करना पड़ेगा। अगर रेट घटता है तो कंपनी आपको छूट देगी, लेकिन आपको एक हफ्ते का टाइम मिलेगा। एक हफ्ते के अंदर आपको ticket book करनी ही पड़ेगी। अगर नहीं करोगे तो आपको जो भी 200 या 250 जितने भी पे हुए हैं वो कंपनी अपने वापस नहीं करेगी। अभी हमने लॉक का देखा तो इसमें दो सौ उन्नीस रुपये में लॉक कर रही है। अगर रेट बढ़ेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको उतने ही में आपको फ़्लाइट मिल जाएगी। अभी छः सौ निन्यानवे रुपये की आपने दो सौ उन्नीस पे कर दी, उसके बाद दो चौबीस रुपये बचे हैं वो आपको बाद में पे करने हैं। ये सिर्फ एक हफ्ते के लिए आप इसमें कंडीशन पढ़ सकते हो, पेमेंट ऐसे कर सकते हो। ये आपको वही ऑप्शन आ गया, पेमेंट करके आप ये ticket book कर करके रख सकते हो। अगर आपको नहीं जाना तो फिर आप इस ये दो सौ उन्नीस रुपये का लॉस होगा, लेकिन अगर प्राइस रेट बढ़ जाता है तो आपको फ़ायदा है। अभी हम बुक करेंगे, अभी हमने वो लॉक वाला नहीं किया है तो हमने डायरेक्ट बुक की है छब्बीस सौ निन्यानवे रुपये में दिखाई दे रहा है। इकोनॉमी क्लास में जाना है अपने को तो छब्बीस सौ निन्यानवे रुपये, सात सात दस पे फ्लाई करेगी दिल्ली से और आठ चालीस पे ले छोड़ देगी। अभी आपको बैग बैगेज पॉलिसी भी लिखी हुई सात के जी हैंड बैग में और ये पंद्रह के जी लगेज में जा सकता है।
अभी ये अपना इन्होंने फ़ीस भी ऐड कर ली है, सताईस सौ नौ रुपये हो गई है। ये फ़ीस हर कंपनी चार्ज लेती है आपका, किसी का दो सौ रुपये, किसी का सौ रुपये, किसी का तीन सौ रुपये भी है। ये चार्ज लेगी लेगी, कोई भी मेक माई ट्रिप हो या कोई भी हो, यात्रा हो, ये अपने दो सौ तीन सौ रुपये ऐड कर लेती है। अभी सताईस सौ नौ रुपये की होगी। देखो अभी मैं ऑफ़र देखूंगा क्या ऑफ़र चल रहा है। अभी एम एम टी सुपर को ऐड करने से आपकी ticket सस्ती हो रही है और मैंने इंश्योरेंस लिया नहीं है। और इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अगर जो भी जाना चाहता है तो उसका नंबर ऐड करना पड़ेगा।
अभी हमने ऐड कर दिया है जो नंबर, क्या अपना नाम नेम ऐड करना पड़ेगा, ऐड एडल्ट, तो मेल फर्स्ट नेम है जो भी है, मैंने yash baloda ऐड कर दिया है।
लास्ट नेम फर्स्ट में यश कर दिया और लास्ट में yash baloda कर दिया ऐड। अभी आपका mobile number, mail ID enter कर देना। इसके बाद फिर आपको ऊपर ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना, yash baloda जो ऐड हुआ है उस पर हम, हम आपने क्लिक कर दिया और कंटिन्यू पे चले गए। अभी हमने इंश्योरेंस नहीं लिया है, हम रिस्क पे ट्रैवल करेंगे। कंफर्म कर दिया हमने तो आगे प्रोसेसिंग चल पड़ी है। अभी इसमें ऑप्शन देते हैं आपको सीट बुक करने का। अगर आप, आप फ्री वाली बुक करोगे तो कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। अगर आप चूज करते हो मेरे को विंडो चाहिए, ये चाहिए, तो आपको सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। तो हमने फ्री वाली ऐड की है। फिर आगे हमने कंटिन्यू कर दिया। ये खाने पीने के बारे में बता रहे हैं तो हमने फिर आगे कंटिन्यू कर दिया। ये कोविड के बारे में डिटेल है। अभी कंटिन्यू किया तो आपको दोबारा कंटिन्यू एनीवे का ऑप्शन आएगा रिव्यू करने के लिए, तो आप कंटिन्यू एनीवे कर दिया। अभी पेमेंट के ऑप्शन आ गए, वही ऑप्शन है पहले। इसमें आप क्रेडिट कार्ड या जो भी है डेबिट कार्ड किसी से भी पेमेंट कर सकते हो। अभी हमने फ़ोन पे पे एंटर कर दिया है। अभी हमारी एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी जो मोबाइल में है फ़ोन पे की।
अभी देखो आप यहाँ से पे कर दोगे और जब तक प्रोसेसिंग पूरी ना हो आप ज़्यादा मतलब एकदम से ऐप को क्लोज नहीं करना, नहीं तो पैसे फंस जाएंगे। अभी पेटीएम से भी बताएंगे, पेटीएम में भी काफ़ी बार ऑफर आते हैं। कई बार पहली बार फ्लाइट book कर रहे हो तो सात सौ रुपये, पाँच हज़ार की ticket में आपको पाँच सौ से सात सौ रुपये की छूट मिल जाती है। अभी इसमें नीचे ऑप्शन मिलेगा फ्लाइट का, फ्लाइट्स लिखा हुआ मिलेगा आपको। ये फ्लाइट्स टिकट्स लिखा हुआ है। अभी नीचे के ऑप्शन दिखा रहा हूँ मैं आपको, नीचे नहीं अभी बीच में फ्लाइट्स टिकट्स लिखा हुआ है। फ्लाइट टिकट्स लिखा हुआ वहाँ पे आप क्लिक करके कर सकते हो। तो हमने पहले लेह से चंडीगढ़ की सर्च कर रखी थी, तो अब हम चेंज करेंगे, दिल्ली टू लेह करेंगे। वो कर हमने कर दिया है। अभी हम डेट देखेंगे, आपको शो हो रहा है किस डेट को कितना प्राइस है। अभी हम, हम अपने को मार्च में हमने सेलेक्ट कर लिया है बीस मार्च को। तो अभी सर्च फ्लाइट्स कर देंगे हम। आपको रेट दिखा रहा है कितना है।
एच डी एफ सी पे आपको छूट है, नीचे शो हो रहा है एच डी एफ सी के क्रेडिट कार्ड पे कितने रुपए तक कितनी छूट है, तो आप उसका यूज़ कर सकते हो। उसमें देखो ऑफर दिखा रहे हैं, तो ये यूज़ करके आप पाँच सौ से सात सौ रुपये, पाँच हज़ार रुपये की ticket में आप छूट ले सकते हो। बाकी वही प्रोसेस रहेगा पेमेंट वगैरह का। पेटीएम में तो आप डायरेक्ट यहीं से पेमेंट कर दोगे और ticket आपकी मेल के थ्रू आपके जीमेल में आ जाएगी। और टर्म एंड कंडीशन जब भी जो भी आप ऑफर लोगे उसके टर्म एंड कंडीशन देख लेना, आपको कितने रुपए की छूट कहाँ तक दे रहे हैं। वैसे भी प्राइस आपका पेमेंट करने से पहले दिखाई देगा, अभी इतने रुपए हम अकाउंट से काट लेंगे। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद। जय हिंद, जय।